मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, आज देव दिपावली का पावन पर्व है, आज गुरु नानक देव जी का भी पवित्र प्रकाश पर्व है मैं विश्व भर में सभी लोगों को और सभी देश्वासियों को इस पावन पर्व पर हार्दिक बधाई देता हूं। ये भी बहुत सुखद है कि डेड़ साल के अंतराल के बाद करतारपूर साहिब कोरिडोर अब फिर से खुल गया है। साथियों, गुरु नानक जी ने कहा है, बीच दुनिया सेवी कमाईये तदरगी ही बेशन पाईये। यानि संसार में सेवा का मार्ग अपनाने से ही जीवन सफल होता है। हमारी सरकार इसी सेवा भावना के साथ देश वांसियों का जीवन आसान बनाने में जुटी है। नजाने कितनी पेडियां जिन सपनों को सच होते देखना चाहती थी, भारत आज उन सपनों को पूरा करने का भरपूर प्रयास कर रहा है। साथियों, अपने पांच दसक के सारवजनिक जीवन में मैंने किसानों की परिशानियों को, उनकी चुनोतियों को बहुत करीब से देखा है, महसूस किया है। इसलिए जब देश ने मुझे 2014 में प्रधान मंत्री के रूप में सेवा का अवसर दिया, तो हमने क्रिशी विकास किसान कल्यान को सरवोच्य प्राठ्विक्ता दी। साथ क्यों, इस सच्चाई से बहुत लोग अंजान है कि देश के सो में से असी किसान, छोटे किसान है, उनके पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है, आप कल्पना कर सकते हैं। इन छोटे किसानों की संख्या दस करोड से भी जादा है, उनकी पूरी जिन्दगी का आधार यही छोटी सी जमीन का टुकड़ा है, यही उनकी जिन्दगी होती है। और इस छोटी सी जमीन के सहारे ही वो अपना और अपने परिवार का गुजारा करते हैं। पीढी दरपीढी परिवारों हमें होने वाला बटवारा इस जमीन को और छोटा कर रहा है। इसलिए देश के छोटे किसानों की चुनोतियों को दूर करने के लिए हमने बीज, बीमा, बाजार और बचत इन सभी पर चव तरफा काम किया। सरकार ने अच्छी क्वालिटी के बीच के साथ ही किसानों को निमकोटेड यूरिया, स्वाइल हेल कार्ड, माइक्रो इरिगेशन जैसी सुविधाओं से भी जोड़ा। हमने 22 करोड स्वाइल हेल कार्ड किसानों को दिये और इस वैज्ञानिक अभियान के कारण एग्रिकल्चर प्रोड़क्शन भी बढ़ा। साथियों, हमने फसल बिमा योजना के ओ अधिक प्रभावी बनाया, उसके दाइरे में जादा किसानों को लाए, आपदा के समय जादा से जादा किसानों को आसानी से मुवावजा मिल सके, इसके लिए भी पुराने नियम बढ़ ले। इस वज़े से बीते चार साल में एक लाख करोड रुपे से अधिक का मुवावजा हमारे किसान भाई बहनों को मिला है। हम छोटे किसानों और खेत में काम करने वाले स्रमी को तक बीमा और पेंशन की सुविधाओं को भी ले आए। छोटे किसानों की जरोतों को पूरा करने के लिए सीधे उनके बैंक खातों में एक लाख बासट हजार करोड रुपे ट्रांसफर किये। सीधे उनके खाते में साथियों किसानों को उनकी मेहनत के बदले उपच की सही कीमत मिले। इसके लिए भी अनेक कदम उठाये गए। देश ने अपने रूरल मार्केट इंफरास्ट्रक्चर को मजबूत किया। हमने MSP तो बढ़ाई है। साथ ही साथ रिकॉर्ड सरकारी खरीद केंद्र भी बनाए। हमारी सरकार द्वारा की गई उपज की खरीद ने पिछले कई दसकों के रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं। देश की एक हजार से जादा मंडियों को इनाम योजना से जोड़ कर हमने किसानों को कहीं पर भी अपनी उपज बेचने का एक प्रेटफॉर्म दिया। और इसके साथ ही देश भर की क्रशी मंडियों के आधुनी करण पर भी हमने करोड़ों रुप्य खर्च किये। साथियों, आज केंद्र सरकार का क्रशी बजेट पहले के मुकाबले पाज गुना बढ़ गया है। हर वर्ष सवा लाग करोड रुपे से अधिक क्रशी पर खर्च किये जा रहे हैं। एक लाग करोड रुपे के अग्रिकल्चर इंफ्रास्टेक्टर फंड के माध्यम से गाउं और खेत के इंदद्दीक भंडारण, इसकी ववस्ता, क्रिशी उपकरण जैसी अनेग सुविधाओं का विस्तार, ये सारी बाते तेजी से हो रही हैं। चोटे किसानों की ताकद बढाने के लिए 10,000 FPO किसान उपादक संगर्षन बनाने का अभियान भी जा रही है। इस पर भी करीब 7,000 करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं। माइक्रो इरिगेशन फंड के आवटन को भी दो गुना करके 10,000 करोड रुपे कर दिया गया है। हमने क्रोप लोन भी दो गुना कर दिया तो इस वर्ष 16,000 करोड रुपे हो जाएगा। अब पशु पालकों को मचली पालन से जुड़े हमारे किसानों को भी किसान क्रेडिट कार का लाब मिलना शुरू हो गया है। यानि हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही हैं, लगातार एक के बाद एक नए कदम उठाती जा रही है। किसानों की आर्थिक स्थिती सुधरे, उनकी सामाजिक स्थिती मजबूत हो, इसके लिए पूरी इमानदारी से काम कर रही है। साथियों, किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन करशी कानून लाए गए थे। मकसद ये था कि देश के किसानों को, खास कर छोटे किसानों को और ताकत मिले, उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा विकल्प मिले। बर्सों से ये मांग देश के किसान, देश के क्रशी विशेशग्य, देश के क्रशी अर्थसास्त्री, देश के किसान संगठन लगातार कर रहे थे। पहले भी कई सरकारों ने इस पर मन्थन भी किया था, इस बार भी संसद में चर्चा हुई, मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए। देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने, अनेक किसान संगठनों ने इसका स्वागत किया, समर्थन किया, मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हुँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ। साथियों, हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए, खास कर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हित में, देश के हित में, गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए, पूरी सत्य निष्ठा से किसानों के प्रती पूर्ण समर्पण भाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित्की बात हम अपने प्रयासों के बावजूत कुछ किसानों को समझा नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोध कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था कृषी अर्थसात्रियों ने वैज्याकिनिकों ने प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें कृषी कानूनों के महत्व को समझाने का भड़पूर प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मंद से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकिन नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरान ये विशेम माननी ये सर्वोचे नहाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने है इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश परव है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्ने लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है संसत्सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे साथियों मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरुवात करते हैं नए शुरे से आगे बढ़ते हैं साथियों आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यक्ताओं को धान में रखकर क्रॉप पैटर्न को वैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए ऐसे सभी विश्यों पर भविश्य को धान में रखते हुए निरने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा इस कमीटी में केंदर सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे किसान होंगे, कृष्य वज्यानिक होंगे, कृष्य अर्थसात्री होंगे साथियों, हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सींजी की भावना में अपनी बात समात्त करूंगा देही शिवावर मोहे इह, सुब कर्मन ते कभूं न टरों हे देवी, मुझे ये वर्द ही जिए कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे न हटूं जो किया, किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ, देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिरवाद से मैंने महनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा महनत करूंगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार